नमस्काल मित्रो श्री स्वामिनारें गुलू कुछित्तल इक्लास में आपका हर्दिक स्वाग थे आजम कक्षा 11 विशेई हिंदी पद्य पांच शिक्षक के नाम पत्र के बारे में अप्यास करेंगे कभी का नाम है अबरहम लिंकन साहित्य प्रकार पद्यानुवाद तो पहले हम अबरहम लिंकन के बारे में बात करेंगे यह तस्वीर में हम अबरहम लिंकन को देख सकते हैं तो यह कभी है अबरहम लिंकन तो मित्रो अब हम अबरहम लिंकन के बारे में बात करेंगे तो इस काव्य का साहित्य प्रकार पद्यानुवाद है आपको याद रखना होगा साल 1809 में अमिर्यका के पूर्व राष्टपती अबरहाम लिंकन का जन्म हुआ था वो अमिर्यका के सालवे राष्टपती थे और रिपब्लिक पाल्टी से थे उन्हें दास प्रथा को खत्म करने और अमिर्यकी गुरुह युद्ध से निजात दिलाने का श्रे जाता है आये जानते है उनके जीवन से चूड़ी कई अहम भाते अबरहाम लिंकन का जन्म एक गरीब अस्वेत परिवार में हुआ था और उन्हें गरीबी की वजह से कई मुश्किलियों का सामना करना पड़ा लिंकन दो बार सिनेड के चुनाओं में अस्वपल भी हुए यसे ही कई चुनाओं में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था उनके पिता का नाम Thomas Lincoln और माता का नाम Nancy Lincoln था अबरहम लिंकन में सम्युप्त राजिय अमिरिका के राष्टपती चुने गए थे अब हम कावय के बारे में बात करेंगे अबरहम लिंकन ने यह पत्र अपने बेटे के स्कूल के शिक्षक को लिखा था लिंकन ने इसमें वे तमाम बाते लिखे थी जो वे अपने बेटे को सिखाना चाहते थे ए बाते सिर्फ किसी एक स्टूडेंट के लिए ही महत्वपुर्ण क्यों हो सभी के लिए क्यों नहीं तो चलिए यह पत्र में जाने लिंकन चाहते थे के उनका पत्र परिश्रमी बने वह अपने बल पर चीना सिखे वह इरिशा द्वेश से दूर रहे वह निर्भय बने उसे पुस्तके पढ़ने में रूची हो वह सत्य और न्याय के लिए लड़े वह अपनी बुद्धी बल से धन कमाए और मुपस्ते मिलने वाले धनी की आशा न करे वह भलो के साथ भला व्यहवार करे और तेढ़ो को सबक सिखाए इस प्रकार लिंकन अपने पुत्र को वे सारे गुण सिखाना चाहते थे जिन से वह एक आदर्श नागरीक बने लिंकन अपने पुत्र को एक निर्भई और सत्यनिष्ट इंसान बनाना चाहते थे वे चाहते थे कि उनका पुत्र पसिना बहा कर धन कमाना सिखे वह हर को जेलना सिखे और जितने पर उसकी खुशी में फूला न समाए वह किसी से इर्शा द्वेश न करे और हर्श में भी संयम रखे वह गुंडों से डढ़ने के भडले उन्हें जुकने की कला सिखे वह प्रकुति के सुंदर्य और एश्वर्य का प्रेमी बने उसमें इतना आत्मविश्वास हो कि वह दुसरों की बातों में न आये वह उस व्यक्ति जेसा बने जो दुख में भी हसना है और दुसरों की बातों में आकर अपना मार्ग कभी नहीं छोड़े लिंकन अपने पुत्र को वीर, केरियवान, स्वालंबी, न्यैपिर्य व्यक्ति बनाना चाहते है तो चलिए इस पत्र में हम देखते है तो लिंकन ने अपने पुत्र के शिक्षक को पत्र लिखाए तो इस काव्यम में हम देखे अब हम गुजराती में बात करते है तो विद्यार्थी मित्रो आजे अपने एक एव पत्र जोवानों चे के जेमा लिंकन पोताना दिकराना शिक्षक ने ए पत्र लखे चे के मारा दिकराने तमे शुशु शिखवाड हा अब्यास्तो छेत्ते पन साथे एव व्यक्ति तमारे बनावनों चे के एक कोईनाथी डरे नई निर्भई बने सत्य निष्ट इंसान बने तो जोई आपने तो सोप्रतम लिंकन कहे चे के आदरीनिय गुरू जी सभी आदमी न्याई प्रिय नहीं होते, नहीं होते सभी सत्य निष्ट मेरा बेटा शिखेगा यह कभी न कभी मगर उसे यह भी सिखाईए दुनिया में हर बदमाश की तरह होता है एक साधू चरित पुर्षोतम भी स्वार्थी राजनेतिक होते है दुनिया में जैसे होते है उसी तरह पूरी जिन्दगी निचावर करने वाले नेता भी होते है घात में दुश्मन अगर तो सहायक मित्र भी होते है मैं चानता हूँ सभी बाते चटपट नहीं सिखाते बनती फिर भी हो सके तो उसके मन में जमाए पसीना बहाकर कमाई हुआ एक पैसा तक फोकट में मिले हंडे से ज्यादा मुल्यवान है सिखाये उसे केसे जहलते है हार और सिखाये जिदकी कुशी को स्वयम में मनाए तो आरते चे ए लिंकन या पने वाद करे चे काविय अधुरू छे भाग एक नियंदर आपड़े आ जोह रही हाँची तो सर्वत्थां निंकन सु कहेचे आदर इनिया गुरू जी सभी आदमी ज्याई प्रिय नहीं होते शुकी दूशे के बदा आदमी चे बदा व्यक्तियो एक सरका होता नथी आस्वाज नियंदर आपड़े जोह एचे के सज्जन लोकोनी साथे ए दुर्जन लोकोपन जोहा मढ़े चे एले के बदा लोको एक सरका होता नथी नहीं होते सभी सत्य करता नथी आपकाई साचा होता नथी बदा कैए आम सारा मांसु होता नथी साथे खराब लोकोपन जोवा मड़े चे तो कवी वाद करे चे के मारा दिकरन तम्या आरीते सिख वाड़ो के मेरा बेटा सिखेगा यह कभी न कभी तमें केजो के आ जगत दीन्दर आ दुनिया मा चे ए सारा एक खराब लोकोपन छे के पोते खराब रुती है करे चे एना सितारे दूर रहेवानू छे मंगर उसी यह भी शिखाए दुनिया में हर बदमास की तर होता है एक साधू चरित पुर्षोत्तम भी साधू चरित नो अर्था सज्जन व्यक्ति पुर्षोत्तम एटले व्यक्त बुर्षोत्तम नो अर्थाम जोवा जोई तो भगवान थाई चे पन अहीं आपने व्यक्ति करवानू छे के आ जगत नियंदर बदमास लोकोई ड़के गुंडा लोकोपन छे पन साथे एवा लोकोपन छे के विजानो पन भलू करे चे स्वार्थी राजनेतिक होते है दु के स्वार्थी चे के पोतानू सारू करे चे और बिजानो जे थाओ एथे था यहमां मानता होई चे होते है उसी तर पूरी जिन्दगी निच्छावत करने वाले नेता बी अवे आ राजकी ए प्रवोतिन इंदर ए घना नेता सारा पन छे और अम्मो कोईवा नेता हो जे चे ए पोतानू सारू करे चे यहम देशनू जेत थाओ इथाई पर आरितनू पन ए जोवा मने चे तो लिंकन ए पन वाद करे चे के आ दुनिया नेंदर एवा पन नेता होई चे के आ देशनू सारू पन करता होई चे अम्मो क नेताने बाद करता तो आपने शो करवानू चे तो प्रवतिया आपड़े करवानी छे होते हैं घात में दुष्मन अगर तो साहा एक मित्र भी होते हैं तो आपड़े जोए एछे तो के वा दुष्मन जे शे एना थी दूर रहवानू छे मित्र केवो हो जोए तो के ढाल जेवो हो जोए के सुकमाचे पाचाडवे और दुखमा मेश आगर होई छे तो आवा मित्र साथी आपड़े रहवानू होई छे मित्र ता करता पेला अपड़े ये ध्यान राखो जोए के आपड़े मित्र भनावी एछे तो ए मित्र छे एक के वब्रकान वचे सारो चे के खरा वचे आपनो सारो उच्छे से क्या आपड़ू खराबी चे से तो आर्थे आपन साहयक मित्र आपड़े बनावानों चे मैं जानता हूँ सभी भाते जटपट नहीं सिखाते बनती आपने जोई एशे के कवी एपनवाद करे शे पताना दिकरा गुरून 이쌤 के तमें मारा दिकराने शिखारो चो तो आम जुत में एक साती सिखारी सक्षो नैं आमावार लागे मुह जानाुशु ये पर तमें धिमी धिमी आरतिये जिखार George सब्सक्राइब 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 परोगा टेमके एक प्रेत्न यक करिये तो स्वभाई ची आपने के दाच असपरता मड़े पन करिये बरोगा बदी बावबत में सपरता मड़े यहू नथी ये अले असपपरतानी पाचर छे एँ सपपरता चुपाएली इचे तो आपने ये जानी एची एएम और सिखाए जीत की खुशी को स्वयम से मनाए एन आपने जो ये एचे के धारो के सपपरता मड़ी तो आपने एट्ट्रा मदा खुश थाई जई जई एची के आपने बान बुली जता होए एचे तो लिंकन एउपन कहे एचे के तमे मारा दिकरान एपन शिखवाडो के जीत मड़ी होए तो आट्ट्री बजी कुशी मनावने का जरून नथी एम क्यामकर एखुशी छे एकायम टकवाणी नथी तो आरते भाग एक नी अंदर लिंकन ए पतान दिकरान गुरूने आटली बातो कहे चे तो हुआ पच्छी आपने भाग 2 नी अंदर लिंकन कईकर बाबतो पतान दिकराने शिखवाणनू कहे चे एपने जोईसु अस्तु